हाई, हाव और यू अल, आज मैं इतना इंटरस्टिंग टॉपिक आप लोगों के सामने लाई हूँ, कि जैसे ही आप इस टॉपिक को सुनेंगे, अमेजिंग वाइवरेशन आ जाएंगी, यह कैंडिल कलरों के मीनिंग, जो कलर्स है, हर व्यक्ति कोई न कोई कलर उसे अट्रै आने जा रही हूँ, बहुत इंटरस्टिंग टॉपिक है, आप लास तक बने रहा है, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपको पसंद आता है, क्योंकि आज मैंने वाइट कलर पहना है, तो क्यों ना वाइट कलर से ही शुरू करते हैं इस टॉपिक को, आखिर कुछ लोग होते हैं, जो वाइट कलर को ही क्यों पसंद करते हैं, क्योंकि वो है प्योरिटी का कलर, आप देखेंगे उनके नक्षत्र, उनकी ग्रहे हमेशा वाइट कलर की तरफ जाएंगे, वो घर में पेंट कराएंगे, वो भी वाइट कलर का, हजारों कप्रे रखेंगे से वाइट कलर ही चुनेंगे वह पीस का कलर है प्योरिटी का कलर है वह आपको सचाई का कलर है जब भी लोग इस कलर की तरफ होते हैं वह हाट से बहुत ग्रेट हाटेड होते हैं उनको दान देना उनको अच्छी बाते सुनना जो नेगेटिव चीज़ें उन्हें अवोइड करना यह सारी आदते उनकी होती है तो वाइट कलर यदि आपको एट्रैक कर रहा है तो समझ जाईए या वाइट केंडल का आप इस्तिमाल करते हैं अपन ब्लाक कलर के हम कपड़े पहनते हैं ब्लाक कलर का दान देते हैं या ब्लाक कलर से हम बहुत जदा प्रभावित रहते हैं तो इसका मतलब होता है कि जो ब्लाक कलर यह प्रोटेक्शन कर रहा है कुछ लोग अपनी प्रे में ब्लाक कैंडल का इस्तिमाल करते हैं जो प्रोटे तू का भी उन पर मैंने देखा है वहाँ असर है यहां मैं अच्छे और बुरे की बात नहीं कर रही है यहां अट्रेक कर रहा है कलर ओर गार ओर कांड़ल इसकी बात कर रही हैं तो यह stability का color है, protection stability का color है, तो जब कभी आप black candle, black color को ज़्यादा choose करें, तो यानि की आप protections आ रहे हैं, देन हम आके बढ़ते हैं, जैसे brown color, तो यह मैंने पहना है, देखिए brown, brown grounding का color है, friendship का color है, यदि आप brown candles का इस्तेमाल करेंगे, brown color को अकसर चुनेंगे, जब भी आप meetings में जाते हैं, अकसर आपने देखा हैं, लोग brown color को पहना पसंद करते हैं, brown coat, brown shirt, brown को ज़्यादा prefer करते हैं, because यह friendship का color है, यह positivity का color है, यह आपको देता है positivity की, आप जो meeting चाहा रहे हैं, उसे चाहते हैं, पूरी तरह पूरी हो, अच्छे suits आप देखिए, वो पहनते हैं लोग, and that shows a grounding, आप brown color का इस्तमाल करेंगे, तो आप देखिएंगे, आपको grounding form होगी, यानि कि down to earth ऐसे लोग बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो brown color indicate करता है, यदि आप brown के ending offering कर रहे हैं, God के सामने किसी ritual में, तो आप समझ लीजिए, ये color friendship को, आपके जो संबंद हैं, जब professional label पर हो, उन्हें दर शाता है, then हम और आगे चलते हैं, and the beautiful color, that is called red, red color, तीक तीक ऐसा लगता है ना, aggression, red color जो है, वो activate कर देता है, और आपको एक बात नहीं पता होगी, जिन लोगों का लगता है कि, उनके अंदर कुछ प्रकार की relations problems है, sex relation या other relations problems, they use a red color, that's a beautiful color, that's indicate a power of your inner strength, ये peace, action, और आपको strongness देता है, ये aggression आपके अंदर बढ़ा देता है, तो जब भी आप red color की candle, red color की dress पहनेंगे, एकदम से आपके higher chakras activated हैंगे, aggression आपके अंदर बहुत रहेगा, आप जैसे aggression की तरफ जाएंगे, strength आपके अंदर बहुत ज़ादा आ जाता है, तोड़ा सा और आपके चलता है, that's orange color, beautiful orange color, beautiful orange color की candles, अकसर लोग कहते हैं, कि orange color को choose करते हैं, orange color की candle का इस्तिमाल करते हैं, orange color की colors अपने रूम में कराते हैं, तो orange जो color है, that is joy and energy, जैसे आप orange color को धारंग करेंगे, कितने भी weakness आपकी body में हो, एकदम से आप strength हो जाती है, बहुत से लोग orange color पहनते हैं, तो उनसे उनकी energy जो होती, वो उनकी अंदर रहती है, at the time of meditation, if you are wearing the orange color, तो आपकी जो energies होती हैं, उन्हें बहार निकलने नहीं देता, and multiple आपकी energies को भड़ाता है, तो जब भी orange color आप पहनते हैं, orange color का इस्तिमाल करते हैं, that shows कि आपकी energies, बहुत हद तक overlap याँ, बहुत हद तक high हो रही है, तो orange color का आप इस्तिमाल कर रहे हैं, that's a wonderful, then हम भ्याद करेंगी yellow color की, पीला रंता, that is called yellow, little but ये golden भी आप इसे कह सकते हैं, but yellow color, ये manifestation color है, manifest करना, बहुत से लोग yellow color को चूज करते हैं, yellow sari, yellow suits, and at the time of Pooja भी वो yellow color पहनते हैं, yellow mask, yellow, हमेशा yellow, यारों की cupboard आप खोड़ेंगे, thousand of yellow suits and sari, या other kind of dressing उनको मिल जाएगा, तो इसका मतलब होता है, यदि वो yellow color दिख रहा है, तो yellow आपके लिए manifest कर रहा है, यदि आपको कोई इच्छा manifest technique के थूँ, और candle के थूँ करनी है, please use a yellow color candle, जैसे ही आप करेंगे, आपको manifest, clarity, आपके creativity, ये सारे color yellow color दर्शा आता है, creative आपको बना देता है, यदि आप arts की field में हैं, या ऐसी gameless field में हैं, तो आप yellow color का रुमाल जेम में रखना ना भूलें, आप कहते हैं कि हम sound healing में हैं, या हम action की दुनिया में, creativity की दुनिया में, paintings की दुनिया में हैं, हम graphics की दुनिया में हैं, उस समय हमारे अंदर वो चीज नहीं निकलते हैं, या हम बहुत अच्छा करना चाहते हैं, अगर ऐसी creativity, inner heart आपके अंदर है, तो आप yellow color का, मैं आपको वास्तु का उपाय, जोतिश का उपाय दे रही हूं, रुमाल जेन में रखिए, और yellow color की candle आप जलाएंगे, अपने room में या nearby आपके पूजा, या आपका जो भी आपका इस्थान है, वहाँ पर तो एकदम से vibrations create हो जाएंगी, देन आप बात करेंगे थोड़ा सा money के बारे में, सबको चाहिए, और अच्छा use money चाहिए, हम अकसर money के लिए मैं किस की बात करती हूं, हमेशा बात करती हूं, green color, तो green color की अधिक candle और green color आपको अपनी तरफ खीच रहा है, तो इसका मतलब यह है कि अगर green color आपको impress कर रहा है, तो मतलब है कि आपका money double हो रहा है, because green color is a luck, money, और आपकी जो भी personal issues हैं, चाहिए वो बच्चे होने में हो, चाहिए other problems हो, वो सारा color green से related होता है, बहुत amazing बात बता रही हो ना, इस दम ताज़व होगा, कोई भी ऐसी problem जो आपको लगती है, और आपको healing चाहिए उसमें, चाहिए वो money की हो, चाहिए आपकी personal level पर healing हो, चाहिए आपकी emotional level पर healing हो, या आप अपना physical यापी healing चाहिए, कोई भी healing, चाहिए वो money को लेके हो, तो हम बात करेंगे green, यानि कि मैं यहाँ एक शब्द दूँगी, green is a color of prosperity, any kind of prosperity, यानि कि सम्रध्धी, अगर आपको चाहिए, चाहिए किसी भी direction में चाहिए, included relationship, included husband-wife relationship, तो आप green color का यहाँ इस्तिमाल कीजे, green color candle, और जो लो green color का इस्तिमाल करते हैं, उनकी body में healing होती रहती है, यह ज़्यादा लोग green color की तरफ attract होते हैं, अब बात करते हैं, that is blue color, blue, neela, आस्मान देखा है न, कितना आप पर देखें, कितना blue, एक सम्रध्धी, forgiveness, forever, यह सारे communication skills, और एक विराज, आप समुद्र को देखिए, नीला समुद्र आक दिखता चला जाता है, यह जो बिल्कुल आपको दिखता रहे, आप किसी को माफ करना चाहते हैं, उस समें blue candle का इस्तिमाल कीजिए, या blue color जो उतको खीचता है, वो अती का जादा चाहते हैं, वो चाहते हैं उनके पास बहुत थो, जो भी चीज़ वो करेंगे, बहुत बड़े लेबल पर करेंगे, जो भी चीज़ चाहेंगे, बहुत बड़े लेबल पर चाहेंगे, उनकी सोच, उनकी इच्छाएं बहुत बड़ी होती है, जो blue color का इस्तिमाल यहां पर करते हैं, तो blue color जो indicate करता है, वो इन ही चीज़ों को करता है, थोड़ा सा आगे और चलते हैं, then purple color, beautiful purple color, जो बैगन का color नहीं होता, that is purple, थोड़ा सा light purple भी आप ले सकते हैं, purple is a wisdom color, purity color, यह आपको wisdom देता है, यह आपको peace देता है, यह आपको varieties of आ blue color है, वो indicate करता है, आपका purple color indicate करता है, bright आपका wisdom, तो जिन लोगों को दिखता है blue color, यह पसंद blue color की सारी blue color का suit करते हैं, तो यह wisdom का color है, यह आपको विराज, यह आपको विराज, यानि कि अदि आप प्रोफेशनल label पर किसी chair पर बैठे हैं, it is called blue color chair, that means, कि आप बहुत label पर होना चाहरे हैं, कि वो आपको attract कर रहे है, then pink, pink is a beautiful color for relationship, if the girls, most of the girls love pink color, because उनको चाहिए, relations अच्छे रहे हैं, हम अच्छे से मिलके रहे हैं, हमारा boyfriend, हमारा husband, हमारे mother, father, हमसे खुब प्यार करे हैं, मिलके रहे हैं, तो most of the people's attract pink color, तो जब pink color पर अट्रैक हो रहे है, pink color ह पता ने कि मुझे pink color ही पसंदाता है, that means boys या girls कोई भी pink color इस्तिमाल करती, तो उनके जो emotional है, जो personal emotional है, उनको वहाँ दर्शाता है, तो जो color pink होता है, या color आप candle का pink इस्तिमाल करेंगे, prayer के समय में, तो आपकी relationship मजबूत होगी, यहाँ पर रो स्कॉड जैसे मैं हमेशा बो प्राबलम में offering एक दूसरे को husband wife pink color का ज्यादा करें, तो आप देखेंगे, pink vibrations वहाँ create होती है, pink एक और वहाँ create होती है, its color shows a relationship, तो आज मैंने आपको इतना अच्छे topic पर बात करी, आप इस्तिमाल करना आज इसे शुरू कर दीजे, manifest कीजे candles को, आप color यदी शौकीन है, इ इतना सही बता है, मेरे रेकी के आँद जुरू है, thank you so much